यशायाह अध्याय सोलह यशायाह भविश्वक्ता की पुस्तक अध्याय सोलह देश के हाकिम के लिए भेडों के बच्चों को जंगल की ओर से सेला नगर से सियोन की बेटी के परवत पर भेजो और उजाडे हुए घोसला के पक्षी और उनके भठके हुए बच्चों के समान मौआप की बेटिया अरनोन की घाट पर होंगी सम्मती करो नय चुकाओ दो पहर ही अपनी चाया को रात के समान करो घर से निकाले हुए उसको छिपा रखो जो मारे मारे फिरते हैं उनको मत पकड़वाओ मेरे लोग जो निकाले हुए है वे तेरे बीच में रहे नाश करने वाले से मौआप को बचाओ क्योंकि पीषने वाला नहीं रहा लूट पाठ फिर न होगी देश में से अंधेर करने वाले नाश हो गये हैं और दया के साथ एक सिहासन स्थिर किया जाएगा और उस पर दावत के तंबु में सच्चाए के साथ एक विराजमान होगा जो सोच उचार कर सच्चा न्याय करेगा और धर्म के काम पर तक पर रहेगा हमने मौआप के गर्व के विशे सुना है कि वह अत्यंत अभिमानी है उसके अभिमान और गर्व और रोश के संबंद में भी सुना है परम तु उसका बड़ा बोल गर्थ ठहरेगा क्योंकि मौआप मौआप के लिए हाय हाय करेगा सब के सब हाहा कार करेंगे किरहरासत की दाक की टिकियों के लिए वे अतिनिराश होकर लंबी लंबी सास लिया करेंगे क्योंकि हेश्पोन के खेट और सिबमा की दाक लताएं मुर्चा गए अन्ने जातियों के अधिकारियों ने उनकी उत्तम उत्तम लताओं को काट काट कर गिरा दिया है वे याजर तक पहुँची है वे जंगल में भी फैली गई और बढ़ते बढ़ते ताल के पार दूर तक बढ़ गई थी मैं याजर के साथ सिबमा की दाखलताओं के लिए भी रोंगा हेश्पोन और इलाले मैं तुम्हें अपनी आसों से सिंचूंगा क्योंकि तुम्हारे दुपकाल के फलोके और अनाच काटनी के समय की ललकार सुनाए पड़ती है और फलदाए बारियों में से आनंद और मगंता जाती रही और दाख की बारियों में गीत न गाया जाएगा न हर्ष का शब्द सुनाए देगा दाखरस के कुंडों में कोई दाख न रहुननेगा क्योंकि मैं उनके शब्द के हर्ष को बंद करूँगा इसलिए मेरा मन मुवाप के कारण और मेरा रध है किरहरे से के कारण विना कासा शब्द देता है और ऐसा होगा कि जब मुवाप उचे स्थान पर मुह दिखाते दिखाते ठक जाए और प्राठना करने को अपने पवित्र स्थान में आए तो उसे कुछ लाब न होगा यही तो वह बात है जो यहुआ ने इससे पहले मुवाप की विशे में कही थी परन्तु अब यहुआ ने यो कहा है कि मजदूरों के वर्षों के समान तीन वर्ष के भीतर मुवाप का विभव और उसकी भीडवाड सब तुच्छ ठहरेगी और थोड़े ही बचेंगे जिनका कोई बाल न होगा